आज की कहानी की शुरुआत होगी जहाँ पे देखेंगे रानी रानी सा को मोबाइल देती है और कहती है, ये फ़ोटो देखकर बताइए कि आप इन्हें जानती है। तभी रानी सा उस मोबाइल में फ़ोटो को देख रही होती है, तभी देखेंगे स्क्रीन लॉक हो जाती है और वो रानी सा को कोई फ़ोटो दिखाई नहीं पड़ती। रानी सा कहती है, मेरा टाइम वेस्ट करना बंद करो और मोबाइल को दूर में फेंक देती है और कहती है, पगफेरे की रस्म है कल, उसकी तैयारी करो। तभी रानी जाती विक्रम के पास, उससे पूछती तो विक्रम को भी नहीं पता होता है। तभी राजमाता को दिखाती है और उनसे पूछती तो राजमाता उस फोटो को देख के बहुत इमोशनल फील करने लगती है। तभी देखेंगे दिग्विजय उन्हें वहाँ से भेज देते हुए कहते हैं राजमाता की तबीयत ठीक नहीं है कि नंदिनी अपने घर पे होगी। तभी जयसिंह के पास जाती है और अपने सारे जेवर मांगती है, कहती है कल पगफेरे की रस्म है, मैं वही जेवर पहन के जाऊंगी। तभी वहाँ पे जयसिंह कहता है एक ही जेवर बार बार क्यों आप पहनेंगी, मैं आपके लिए नई मंगवाया, रुकिए। और तभी देखेंगे जयसिंह उसे जेवर दिखाते हैं जहाँ तीन चार डब्बे गहने उसे देते हैं। नंदिनी खोलती है और छूती है और बताती है कि ये गहने नकली है और वो नकली गहने नहीं पहनेगी, उसे उसे कोई असली गहने चाहिए और कहती है मुझे मेरा असली गहना चाहिए, प्लीज़ वो मुझे ला कर दीजिए। तभी जयसिंह गुस्से में आ जाता है और नंदिनी के ऊपर चिल्लाता है क्या असली असली गहने कर रही हैं, आपको मैंने कहा ना कि मैंने लॉकर में रख दिया। तभी कहता है कि अरे आप इतना परेशान मत होइए, मैंने आपके लिए पहली बार इतने सारे गिफ्ट लाए थे ना और आपने इसको देखकर खुश नहीं हुई ना, इसलिए मैं थोड़ा गुस्सा हो गया था। यहाँ पे देखेंगे रानी साहब बैठकर पेपर पढ़ रही होती है और तभी कुमुद चाय देती है तो वो कहती है मैं बाद में चाय पीऊँगी, आप रखिए। तभी कुमुद देखती है कि पेपर के साइड में, बैक साइड में रणविजय की फ़ोटोज़ को देख के कुमुद डर जाती है और सोचती है कि रानी साई से देख ना ले। तभी वो ट्रिक करती है, वो चाय गिरा देती है पेपर में जिसे रानी सा नहीं देख पाती और कुमुद के ऊपर गुस्सा होती है कि उसने चाय सारी यहाँ पे गिरा दी। फेरे की रस्म के बारे में पूछती है तो रानी सा मना करती है और कहती है कि तुम्हारा साया भी नहीं पड़ना चाहिए, तुम वहाँ पे नहीं जाओगे। और जहाँ पे रानी नहीं जा रही होती ये सुनकर वीर भी मना कर देता है। रानी कॉलेज चली जाती, वीर उसे छोड़ने के लिए जाता, तभी देखेंगे एक लड़की देख रही होती वीर को और सोच रही थी कितना हैंडसम लड़का है। तभी वहाँ पे वीर के जाती रानी के पास आती है और पूछती है लड़का कौन था, तभी बताती है मेरे हस्बैंड थे। तभी कहती है तुम्हारे हस्बैंड कितने हैंडसम है, कब मिला रही हो अपने हस्बैंड से। तभी कहती है मेरा पति है, आप अपना पति ढूंढ लो। और तभी दोनों अंदर कॉलेज की तरफ चले जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे जय सिंह नंदिनी के साथ घर पे आता है, तभी यहाँ पे पगफेरे की रस्म शुरू हो जाती है। सब लोग एक एक करके जाते हैं और यहाँ पे देखेंगे नंदिनी को बहुत सारे गहने मिल रहे होते हैं। जय सिंह की नज़र बस गहनों में होती है और गहनों को देखकर बहुत ज़्यादा खुश भी हो रहा होता है। तभी वहाँ पे नंदिनी से कहता है कि आप अपने नए बिजनेस के बारे में बात कीजिए ना अपने घर वालों से। तभी नंदिनी मना कर देती है और कहती है सिचुएशन देख रहे हैं ना कैसी है घर में, मैं कैसे बात कर सकती हूँ। और तभी वहाँ पे वो मना कर देगी। जयसिंह थोड़ा नाराज़ हो जाता है। इधर देखेंगे रानी वीर को फ़ोन करती है और उनसे कह रही होती है कि आपको रस्म में जाना चाहिए था डॉक्टर साहब। तभी वीर उस चीज़ के लिए मना करता है, जहाँ रानी नहीं वहाँ पे वो नहीं जाना चाहता था।